बच्चों, आज हम हरियाणा गवर्नमेंट स्कूल के कक्षा चौथी की गणित की पाठ्य पुस्तक है हंसते खेलते, उसका पहला चैप्टर है डिजाइन ही डिजाइन का page no 5 करेंगे। इसका पेज 1 से 4 हमने पहले ही वीडियो में कर चुके हैं, आप वहां से देख सकते हैं। तो आइए अब हम शुरू करते हैं इसको पढ़ना। अब ये ब्लैक लाइन में जो लिखा हुआ है ये किसी वजह से आया नहीं है, तो इसके लिए आप क्या करोगे, अपनी math की बुक खोलोगे और इसमें जो लिखा हुआ है वो मैं पढ़ के बताती हूँ। आओ नौ के पहाड़े में एक मज़ेदार पैटर्न देखें। अगर आप ध्यान से देख रहे हैं तो इस तरफ यहाँ नौ का पहाड़ा लिखा हुआ है, मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। ठीक है बच्चों, यहाँ क्या लिखा हुआ है, नौ का टेबल लिखा हुआ है, जीरो नाइन लिखा हुआ है। अगर आप जीरो प्लस नाइन को करते हैं जैसे यहाँ दिखाया हुआ है तो हमारा आंसर क्या आता है, नौ। ठीक है, उसी तरह नौ दूनी अठारह होता है, वन एक और आठ को जोड़ेंगे तो अब भी नौ आएगा हमारे पास आंसर। दो सताईस होता है, दो और सात को जोड़ेंगे तब भी नौ आता है। छत्तीस, तीन और छः को जोड़ेंगे तब भी हमारे पास आंसर नौ आएगा। पैंतालीस, पैंतालीस में चार और पाँच दोनों को जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, नौ। चौवन, चौवन में क्या है, पाँच और चार को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, नौ। तिरसठ, तिरसठ में छः और तीन को जोड़ेंगे तो क्या आएगा हमारे पास आंसर, नौ। ठीक है, बहत्तर, बहत्तर में सात और दो को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, नौ। इक्यासी, इक्यासी में आठ और एक को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, नौ। नब्बे, नब्बे में नौ और जीरो को जोड़ेंगे तो क्या आएगा हमारा आंसर, नौ। इस तरह से हम देखते हैं कि सभी डिजिट को जोड़ने के बाद हमारा आंसर क्या आता है, नौ आता है। ठीक है, उसके बाद आपको ये पिक्चर दिख रही होगी बंदर की, ये क्या कह रहा है हमें, क्या इससे भी आगे भी ये पैटर्न चल सकता है, पता करें। क्या इसमें भी आपको कोई और पैटर्न दिखाई दे रहा है। तो हम क्या करते हैं, एक बार के लिए हम क्या करते हैं, थोड़ा सा लिख के मैं आपको बताती हूँ, कोशिश करती हूँ। नौ धाया नब्बे हो गए, नौ ग्यारह निन्यानवे होता है। ठीक है बच्चों, अब नौ और नौ को जोड़ेंगे हम, इन दोनों को जोड़ेंगे तो हमारे पास क्या आता है, अट्ठारह। अब इन दोनों को जोड़ेंगे तो हमारे पास क्या मिलेगा, नौ। ठीक है, बारह नौ बारह एक सौ आठ। अब इन तीन डिजिट को जोड़ेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आता है, नौ। तो हमें कुछ इस तरह से हल मिलता है। चलिए अब हम आगे इसको हल करते हैं। देखें यहाँ पे क्या लिखा हुआ है बुक में, मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है, आप भी राखी की मदद करें। क्या मदद करें, देखिए ये दीदी है, ये दीदी है, क्या कह रही है? राखी, तुम इन पैटर्न को, ये जो पैटर्न दिए हुए इन पैटर्न को आगे बढ़ा सकते हैं। तो राखी क्या कहती है? कोशिश करती हूँ। राखी क्या कह रही है? राखी कह रही है कि मैं कोशिश करती हूँ। चलिए हम भी इनके साथ कोशिश करते हैं कि कैसे पैटर्न को आगे बढ़ाते हैं और समझते हैं। चलिए बच्चों, अब हम शुरू करते हैं इसका पहला पार्ट। यहाँ क्या लिखा हुआ है हमारे? तीन, सबसे पहले आप देख रहे होंगे तीन, छः, नौ, बारह। ठीक है बच्चों, तो इससे हमें क्या पता चलता है, यहाँ ये तीन का पहाड़ा है, तीन तीन ऐड हो रहे हैं, तीन में तीन जुड़ गए छः आया, छः में तीन जोड़े नौ आया, नौ में तीन जोड़े बारह, तो बारह में तीन जोड़ेंगे क्या आ जाएगा पंद्रह, पंद्रह में तीन जोड़ेंगे अट्ठारह। ठीक है, इसी तरह ये सीरीज चलती जाएगी। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं हम। यहाँ क्या है, चार है। ठीक है बच्चों, एक नज़र में हम देखें तो चार में चार जोड़े तो क्या बन जाता है आठ। ठीक है, आठ में चार जोड़ेंगे बारह, बारह में चार जोड़ेंगे सोलह, सोलह में चार जोड़ेंगे बीस, बीस में चार जोड़ेंगे चौबीस। ठीक है, इसी तरह ये चलता जाएगा। और वैसे देखें तो हमें ये चार का पहाड़ा मिल गया है सीधे डायरेक्ट। ठीक है, उसके बाद चलते हैं अगले में। ये क्या है, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, यानी कि पाँच पाँच जुड़ रहे हैं। बीस में पाँच जोड़ेंगे पच्चीस, पच्चीस में पाँच जोड़ेंगे तीस, इसी तरह ये चलता जाएगा, यानी कि ये पाँच का पहाड़ा बन जाता है। ठीक है, उसके बाद हम करते हैं अगला क्वेश्चन सात। ठीक है, सात में सात जोड़ेंगे चौदह, सात फिर सात जोड़ेंगे इक्कीस, फिर सात जोड़ेंगे अट्ठाईस। ठीक है, अट्ठाईस में सात जोड़ेंगे क्या बन जाएंगे पैंतीस, पैंतीस में सात जोड़ेंगे बयालीस। ठीक है बच्चों, एक तरह से अगर हम देखें, अगर आपको सात का पहाड़ा आता है तो सात का पहाड़ा बन गया, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात ये इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पाँच पैंतीस, सात छः बयालीस। ठीक है बच्चों, अगला है हमारे पास नौ, नौ का पहाड़ा बन रहा है, नौ एक नौ, नौ दूनी अठारह, नौ तीन सताईस, नौ चौक छत्तीस, फिर क्या आ जाएगा नौ पाँच पैंतालीस, नौ छः चौवन। इसी तरह ये सीरीज चलती जाएगी। उसके बाद अगर हम देखते हैं तो क्या बन जाएगा, दस, दस दूनी बीस, दस ये तीस, दस चौक चालीस, दस का पहाड़ा बन रहा है, दस चौक चालीस हो गया, दस पाँच है पचास, दस छः साठ। दूसरी भाषा में समझे तो क्या है, दस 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 बढ़ रहे हैं। ठीक है, उससे अगले सवाल में देखें ये क्या है, नब्बे, नब्बे में से दस घटाए अस्सी, दस दस का अंतर आ रहा है, अस्सी में से दस कम करेंगे सत्तर, सत्तर में से दस कम करेंगे साठ, अब साठ में से दस कम करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा पचास, पचास में दस कम करेंगे चालीस। ठीक है बच्चों, अगले सवाल पे चलते हैं। क्या है हमारे पास, यहाँ देखो आप ध्यान से क्या है, चौबीस चौबीस में से चार कम करेंगे बीस, कम हो रहे हैं ध्यान देना है, बीस में से चार कम करें सोलह, सोलह में से चार कम किए बारह, बारह में से चार कम करेंगे कितने आ जाएंगे आठ, आठ में से चार कम करें चार, तो इसी तरह ये चलता जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है पचास, पचास में से दस कम करेंगे क्या आया चालीस, चालीस में से दस कम करेंगे तीस, तीस में से दस कम करेंगे बीस, बीस में से दस कम करेंगे दस, दस में से दस कम करेंगे जीरो। ठीक है बच्चे, इसी तरह ये चलते जाना है। उसके बाद क्या है हमारा अगला है, क्या है हमारा पहला है निन्यानवे, निन्यानवे के बाद क्या है नवासी, फिर उन्यासी, उनहत्तर। इससे क्या पता चल रहा है दस दस कम हो रहा है, निन्यानवे से दस गए नवासी, नवासी में से दस कम किए उनहत्तर, उन्यासी, फिर दस कम किए उनहत्तर, उनहत्तर में से दस कम करेंगे उनसठ, उनसठ में से दस करेंगे उनचास। ठीक है बच्चों, उसके बाद अगला क्या है हमारा बहत्तर, बहत्तर में से दस कम करेंगे बासठ, बासठ में से दस घटाएंगे बावन, बावन में से दस घटाएंगे बयालीस, बयालीस में से दस कम करेंगे बत्तीस, बत्तीस में से दस कम करेंगे बाईस। इसी तरह ये चलती जानी है। ठीक है, इससे अगला है सौ, सौ में सौ बढ़ा दिए दो सौ, तीन सौ, चार सौ, बिल्कुल आसान है, पाँच सौ, फिर क्या आ जाएगा छः सौ। ठीक है बच्चों, अब अगला क्या है हमारा, अगले चलते हैं नौ सौ, नौ सौ के बाद क्या है आठ सौ, सात सौ, छः सौ घट रहे हैं तो घटते हुए क्या आ जाएगा पाँच सौ, फिर क्या आ जाएगा चार सौ। इसी तरह चलना है। ठीक है, अब ये लास्ट वाला क्वेश्चन हम थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे क्या किया हुआ है। यहाँ देखो पहले में एक है, दूसरे में क्या है एक तो है, एक के साथ एक जीरो लगा दी। तीसरे में क्या है एक है लेकिन उसके साथ हमने दो जीरो लगा दी। अगले में क्या है एक है लेकिन उसके साथ हम तीन जीरो, कहने का मतलब एक एक जीरो बढ़ती जा रही है। अगली लिखेंगे तो हम एक चार जीरो आ जाएगी, उससे अगली संख्या लिखेंगे तो एक पाँच जीरो आ जाएगी। ठीक है बच्चों, समझ आ रहा है। इस तरह से हमारे पास पेज नंबर 5 की भी एक्टिविटी पूरी हो गई है। आशा करती हूँ कि आपको ये समझ आया होगा। धन्यवाद।